आखिर राम मंदिर के निर्माण में ऐसा क्या मिला जिसकी इतनी ज़्यादा चर्चा हो रही है जब नाशा के वेज्णिकों को इस इन चीजों के बारे में पता चला, तो वह भी हैरान रहे गए और सबसे बड़ी बात की जब आपको इनके बारे में पता चलेगा तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएं। एक बात और कि इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने आप पर हिंदू और सनातनी होने पर बहुत ज्यादा गर्व करोगे। आखिरकार कई सालों के इंतजार की घड़िया खत्म हो चुकी है और राममंदिर भी बन कर तयार हो चुका है। अब लोग 22 जनवरी का इंतजार कर रहें। क्योंकि इस दिन की भारत के लोगों को ही नहीं बल्कि दुनिया के लोगों को इंतजार है। लोग राम लल्ला की स्थापित होने वाली मूर्ती को देखकर जूम उठेंगे, क्योंकि इस दिन के बाद राम मंदिर के दर्वाजे हमेशा के लिए भक्तों के लिए खोल दिये जाएंगे, इस मूर्ती को बनवाने के लिए देश के तीन सबसे बड़े मूर्तिकारों को बु लेकिन इसके निर्माण के समय कई ऐसे चमतकार हुए हैं, उसे देखकर मंदिर के पद्दती समेथ कई लोग दंग रह गए हैं, यहां तक इन चीजों को देखकर नासा के विज्ञानिकों ने तो अपना सर ही पकड़ लिया है, और तो और वह एक ऐसी गहरी सोच में पड़ लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले प्रभु श्री राम के सच्चे भक्त होने के नाते, आप लोगों को इस वीडियो को लायक करके नीचे जय श्री राम कमेंट में लिखना होगा, ताकि प्रत्येक देशवासी को यह पता लग जाए कि हम हिंदू भी किसी से कम नहीं और राम मंदिर की शान में चार चांद लगा दें, लेकिन जैसे ही राम मंदिर के निर्मान के वक्त वहां की धर्ती को खुद गया, तब उस धर्ती से एक ऐसी वस्तु निकली कि उसे देखकर सभी के होश उड़ गए, और उसे चमतकारी और दिव्य वस्तु ने न सिर्फ उन वैज्यानिकों के होश उड़ाए, बलकि भारत सरकार को भी हिला कर रख दिया, जिसके बाद तुरंत एक कमीटी बनाई गई और उसकी जांच के लिए लगा दी, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि वे सभी भी प्रभुश्री राम के भक्त बन गए, दरासल ये बा प्रवश्री बन गई और अपना काम करना शुरू कर दिया, अपने काम करने के दौरान जैसे ही उनकी नजर मंदिर परिसर की तरफ गई, तो उन्हें एक ऐसी जगह दिखाई, जहां पर वहां धरती नरम पड़ी हुई थी, देखने में वह धरती वहां की जगह से पूरी अ लेकिन मजदूरों को तो उनका आरडर मानना ही काम था, इसलिए उन्होंने बिना कुछ सवाल किये, खुदाई शुरू कर दी, जैसे ही वहां पर खुदाई शुरू हुई, कुछ ही देर बाद उस धरती से पानी का प्रवाह शुरू हो गये, उस बहते हुए पानी को देख खुदाई करने वाले मजदूर परेशान हो गए, क्योंकि पानी के अंदर खुदाई करना मुश्किल ही नहीं, बलकि नामुम्किन सा हो जाता है, लेकिन जब इस पानी का सर्वेक्षन किया, तो पता चला है कि यह पानी तो पास ही में बह रही सर्यू नदी का पानी है, वे एक पानी वाली सतह पर मजबूत मंदिर बनवाना कोई हंसी खेल की बात नहीं थी, उस समय सभी के दिमाग में एक ही बात थी, कि सर्यू नदी का मंदिर की भूमी के नीचे मिलना कोई चमतकार है, या फिर कोई कुदरत का करिश्मा, ये कोई भी नहीं जानता था, आखिरका श्री राम ने उनकी पुकार सुन, ली और माता सर्यू का पानी स्वत ही बंध हो गया, और एक बार फिर राम मंदिर का निर्मान कार्य जोरों शोरों से शुरू हो गया, और यह काम इस कदर चला, कि अब यहां अपने अंतिम छोर पर पहुंच चुका है, या यूं कहें कि यह पूरा तयार ही हो गया है, और 22 जनवरी को यहां श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा भी की जाएगी, यह मंदिर इतना भाव बना है कि इस देखने के लिए भारत सरकार ने यहां पर एक अंतरराष्ट्रिय हवाई अड़ा भी बनवाया है, ताकि देश और दुनिया के लोग सीधे ही यहां पर आ सकें और इसे देख सकें, यह मंदिर तो आप कभी भी देख सकते हैं, लेकिन अब सवाल यह है कि जब पुराने समय में यहां पर राम मंदिर था, वह कैसा दिखता था, जिसे तोड़कर बाबर ने बाबरी मस्जिद बनाई थी, उस राम मंदिर क निर्मान आखिर किसने किया था, क्योंकि यह रहस्य आज तक सीमित लोगों को ही पता है, ज्यादातर लोगों को इसके बारे में कुछ भी मालूम नहीं है, तो चलिए, आज मैं आपको इसका पूरा रहस्य इस वीडियो के माध्यम से बता देती हूं, तो बने रहेगा हमार साथ वीडियो में एंड तक और ऐसे ही राम मंदिर से जुड़े वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आखिर उस समय भगवान राम की नगरी अयोध्या को किसने बनाया था, यह पवित्र नगरी हिंदूओं के लिए बहुत ही ज्यादा महत अयोध्या मूल रूप से मंदिरों का शहर था, हालांकि यहां खुदाई के वक्त आज भी हिंदू, बौध्य एवं जैन धर्म से जुड़े मंदिरों के अवशेश देखे गए, जिसमें खंभों से लेकर हिंदू आकरतियां बनी हुई थी, अयोध्या नगरी में होने का व उत्रकुष ने एक बार पुन राजधानी अयोध्या का पुनर निर्मान का, महा भारत के युद्ध के बाद अयोध्या उजडसी हो, मगर श्री राम जन्म भूमी का अस्तित इर्भी बन, इसके बाद यह उलेक मिलता है कि इसा के लगभग सौ वर्ष पूर्व, उज्जैन के चक्रवर्ती समराट विक्रमादित्य एक दिन आखेट करते करते अयोध्या पहुँच गए, ठकान होने के कारण अयोध्या में सर्यू नदी के किनारे एक आम के व्रिक्ष के नीचे वे अपनी सेना सहित आराम करने लगे, उस समय यहाँ घना जंगल हो चला था, कोई बस भूमी है, उन संतों के निर्देश से समराट ने यहाँ एक भव्य मंदिर के साथ ही कूप, सरोवर, महल, आदी बनवाए, कहते हैं कि उन्होंने श्रीराम जन्म भूमी पर काले रंग के कसोटी पत्थर वाले 84 स्तंभों पर विशाल मंदिर का निर्मान करवाया था, इस पुर्मादित्य के बाद के राजाओं ने समय समय पर इस मंदिर की देख रेख की, उन्ही में से एक शुंग वंश के प्रथम शासक पुष्यमित्र शुंग ने भी मंदिर का जीर्णो धार करवाया था, पुष्यमित्र का एक शिला लेख अयोध्या से प्राप्त हुआ था जिसमें उसे सेनापती कहा गया है तथा उसके द्वारा दो अश्व मेध यग्य के किये जाने का वर्णन है, अनेक अभिलेखों से ज्यात होता है कि गुप्त वंशिये चंद्र गुप्त द्वितिये के समय और ततपश्चात काफी समय तक अयोध्या गुप्त सामराज्य की राजधानी थी, गुप्त कालीन महाकवी कालिदास ने अयोध्या का रघुवंश में कई बार उल्लेख किया है, इतिहासकारों के अनुसार 600 इसापूर्व अयोध्या में एक महत्वपूर्ण व्यापार केंद्र था, इस स्थान को अंतरराश्ट्रिय पहचान, पांचवीं शताबदी में चीनी यात्री हुएनसांग आया था, उसके अनुसार यहां बीस बौध मंदिर थे तथा तीन हजार भिक्षु रहते थे, और यहां हिंदूओं का एक प्रमुख और भव्य मंदिर भी था, जहां रोज हजारों की संख्या में लोग दर्शन करने आते थे, इ आनिपत के युद्ध के बाद जय चंद का भी अंत हो गया, इसके बाद भारत वर्ष पर आकरांताओं का आकरमन और बढ़ गया, आकरमन कारियों ने काशी मधूरा के साथ ही अयोध्या में भी लूट पाट की और पुजारियों की हत्या कर मूर्तियां तोड़ने का क्रम ज कहते हैं कि सिकंदर लोधी के शासनकाल के दोरान यहां मंदिर मौजूद था, 14-वी शताबदी में हिंदुस्तान पर मुगलों का अधिकार हो गया और उसके बाद ही राम जन्म भूमी एवं अयोध्या को नश्ट करने के लिए कई अभियान चलाए गये, कहते हैं कि मुगल सामराज्य के संस्थापक, बाबर के एक सीनापती ने बिहार अभियान के समय, अयोध्या में श्रीराम के जन्मस्थान पर स्थित, प्राचीन और भव्य मंदिर को तोड़ कर एक मस्जिद बनवाई थी, जो 1902 तक विद्धिमान रही, अयोध्या में बनाई गई मस्जिद म ने फरिष्टों की इस जगह को मुकम्मल रूप दिया, हालां कि यह भी कहा जाता है कि अकबर और जहांगीर के शासनकाल में हिंदूओं को यह भूमी एक चबूतरे के रूप से सौप दी गई थी, लेकिन क्रूर शासक और अंगजेब ने अपने पूरवज बाबर के सपन को पूरा करते हुए यहां भव्य मस्जित का निर्मान कर उसका नाम बाबरी मस्जित रख दिया था, लेकिन अंत में बाबरी मस्जित का भी विधवन्स कर दिया गया, और इस जमीन पर कई वर्षों तक कैसे चलता रहा, और अंत में यह जमीन हिंदूओं को सौप दी गई जिस पर आज श्री रामलाल का भव्य मंदिर बनकर तयार हो चुका है और 22 जनवरी को यहां पर प्राण प्रतिष्ठा भी कर दी जाएगी, तो दोस्तों आप भी कमेंट में जाए श्री राम लिखकर राम मंदिर के लिए अपनी शुभ कामनाएं जरूर देना और हमारे चै सब्सक्राइब जरूर करें